सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी जीवन एक यात्रा है, इसे जबजस्त तरीके से तै करी, मनुश्य को हमेशा मौका नहीं ढूनना चाहिए, क्योंकि जो आज है, वही सबसे अच्छा मौका है हर सुबा आपको सलाम दे, एक ही मांग है भगवान सिखी, वो आपके जीवन में खुश्यों का वर्दान दे अमिति थी प्रारम होचाई की, उत्तर फालगुनी नामक नक्षत्र दोपहर 12 बचकर 43 मिलट तक रहेगी, इसकी उपरान हस्त नामक नक्षत्र प्रारम होचाई की, आज कर आहुकाल अर्थाद दिन का सबसे सुपसम में सुबा 7 बचकर 16 मिलट से 8 बचकर 58 मिलट तक रहेग आज इंद्रमा कन्या राशी पर संचार करेगी और आशूर्य मिथो राशी पर रहेंगी, मगर ऐसे 26 जुन दो हचार 23 दिन शोम मार, कानूनी मुश्किले अभी आपको पैशान कर रही है, इसमें सैथ चोट ये दुरगटना सामिल है, कड़ी मेहनत करें और अपने आसपास के विवादों को नजर अंदाश करें, आपके शत्रौ आपकी सफलता में बाधा डाल सकती है, किन्तु शकरात्मक रही, शक्री रहना आपकी लंबे समय तक मदद करेगा, आपको मिली हुए नए अजादी से, आज आज बेहतुर शाहित रहेंगे, नए विचार और योशना आपके विकास में सहायक है, पिछले को इस दिनों से जीवन में आई निरस्तक को दूर करने के लिए एक यात्रा का भी योग बन रहा है, जो लोगा आपकी नकल करने लगे, तो समझ जाए कि आप जीवन में सफल हो रहे हैं, लोगा आपका नकल करने लगे तो समझ जाए कि आप जीवन में सफल होने लगे हैं उत्तम ग्रह इस्थिती बनी हुई है कुछ प्रतिश्टित लोगों के साथ मिल मुलाकात के उशर बनेंगे तथा संपर का दाइरा भी विस्तरित होगा इस समय विदेश्यम मंधित कामों में पैसा लगाना फायदे मन रहेगा धार में गतिवीध्यों के प्रती भी आस्था रहेगी अधूरे काम आगे बढ़ सकती हैं लेकिन इस बार इसे सही दिसा में ले जाना होगा कुरानी गलतियों का डर निकाल कर नई उर्जय के साथ काम करें आपके लिए जो बाते योग गे हैं उन पर ध्यान दी महिलाओं को लाब मिल सकता है रिलेशन्शिप में नया अपन लानी के लिए पार्टनर को मिलकर प्रयतन करने होंगी पेट की जिलन भी उशकती है ध्यार रखें शवधानिया ध्यार रखें की घर की कोई महत्वपूर्ण बासारवजनिक हो सकती है इसका नकारात्म प्रभाव घर की विवस्था पर पड़ेगा वहन के रख रखाव शम्वंधितकारियों में अत्यधी खर्च हो सकता है विध्यार्थी वेर्थ की बातों की वज़े से अपनी लक्षे से भटक सकती है बात करते हैं लवलाइफ की घर में शुक्षान्ती बनी रहेगी आपके सितारे बता रही हैं कि किरायदारों या अपने अधिनस्त लोगों से मेल जोल बढ़ानी के लिए ये समय उप्युकत है अगर रिस्ता नया है तो इस राह पर धीरे-धीरे कदम बढ़ाएं ऐसा करने से आप जल्द और अच्छे से एक दुश्रे को जान पाएंगी दुश्मनों से विवाद होने की भ्याशंका है आत्मविश्लेशन और अपने विचारों को विवस्थित करने के लिए आज का समय उप्युकत है अधिकुश्या में आकर कोई भी काम करने या निर्ना लेने से बच्ची अपने इसका का पड़नाम देने के लिए भी आस तयार रही इसके लिए अपने प्यार को कुछ कुछ खास करना ना भूली बात करती है करियर की समय के सांसाथ आपके सोच बैतर होती जा रही है आपके लगतार प्रयास आपको ना केवल नोकरी में उन्नती दिलाएंगी बलकि आपकी मेहनत का भी पूरा फल मिलीगा दुश्मन और विवादों से आपका पाला पड़ता रहीगा लेकिन आपके मजबूत इरादे आपको आपके लक्ष पूरा करने में मदद करेंगी जीवन के इस पड़ाव से आपने चितिस को देख सकती है हो सकता है कि आज आपके नए विचार या योश नए सफल ना हो लेकिन सहासिक या जोखिम भरे कार ये आज आपके काटसमी है यह समय आत्मे डिरिक्षन कहें और आप और आपका खुद पर पूरा नीयंत्रन है अच्छा सोचने से अच्छा काम करना बहतर है बात करती हैं सीहत की घर के बुजूर्गों के स्वास्त को लेका लापरवाही ना वरती इसे में उन्हें इलाज और भौनात्मक सहीयोग दोनों जिरूरी है कईयों को पेट में जलन भी हो सकती है ध्यार रखे आज का उपाए आज आप शिवलिंग पर 21 बेल पत्तर चड़ाएं शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमें इसे सकरात्मक सोंच के साथ आगे बढ़ती रहे आपका दे शुब हूँ